नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में कुक विद बीनू। आज मैं फिर से एक नई रेसिपी लेकर हाजिर हुई हूँ और आज की मेरी रेसिपी है मटर पनीर। आज मैं मटर पनीर बनाने वाली इसके लिए मैं मसाला तैयार करूँगी। सबसे पहले मैं प्याज को ग्राइंड कर लूँगी। प्याज के साथ में हरी मिर्च और अदरक और लहसुन ये साथ में ग्राइंड करेंगे। प्याज डाल दिया है, हरी मिर्च, अदरक, थोड़े से करी पत्ते और ये लहसुन। लहसुन मैंने आठ से दस कली ली हैं। मिर्च मैंने चार ली है। आप चाहे तो आ, कम भी ले सकते हो। अब मैं इसको ग्राइंड करूँगी। पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। मैंने कढ़ाई रख ली है। अब मैं मसाला भूनूँगी सबसे पहले। ऑयल डालेंगे। एक फोर स्पून मैंने लिया है ऑयल। अब ऑयल को थोड़ा हीट कर लूँगी। अब मैं हाफ़ टेबल स्पून जीरा डालूँगी। अब हम ये जो पेस्ट मैंने बनाया है, इसको भून लेंगे। अब हम ये पेस्ट अच्छे से भून लेंगे। अब हमें इस मसाले को अच्छे से भूनना है। जब तक हमारा मसाला तेल ना छोड़े, तब तक इसको भून लेना है। जब तक हमारा मसाला भुन रहा है, तब तक मैं टोमेटो प्यूरी बना लूँगी। मैंने दो बड़े टमाटर लिए हैं, इसकी मैं प्यूरी बनाऊँगी। ये देखिए, टमाटो प्यूरी भी बनकर तैयार हो गई है। मैंने यहाँ पर हरी मटर ली है, आप चाहे तो फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हो। और मैंने यहाँ पनीर के लिए ये जर्सी वाला लिया है मैंने, ये बहुत सॉफ्ट होता है। तो अब मैं इसके पीस करूँगी। ये 200 ग्राम पनीर है, अब मैं इसके पीस करूँगी। पनीर कट हो गया है, अब मैं अपना मसाला चेक कर लेती हूँ। हम्म। अब मैं इसमें हल्दी पाउडर डालूँगी, one teaspoon, red chilli powder one teaspoon, मैंने वन एंड हाफ़ लिए। हम्म। धनिया पाउडर टू टीस्पून, मैं धनिया पाउडर थोड़ा ज़्यादा यूज़ करती हूँ। अब इन सबको मिक्स कर लेना है अच्छे से।
अब देखिए दोस्तों, हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। इसने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी टोमेटो प्यूरी। अब इसको पाँच मिनट तक पका लेना है अच्छे से। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। और इसको भी मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, प्यूरी के साथ मसाला भी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें डालूँगी एक कप पानी, क्योंकि अभी हमें इसमें मटर और पनीर भी पकाना है। अब मैं इसमें डालूँगी मटर। मैंने इसमें मटर डाल दी है। अब मैं इसमें डालूँगी वन टीस्पून गरम मसाला। मैंने एवरेस्ट का ये गरम मसाला यूज़ किया है। अब इसको कवर कर देंगे, पाँच मिनट तक पका लेंगे। अब देखते हैं, मटर हमारी अच्छे से पक चुकी है। देखिए, अब मैं इसमें ऐड करूँगी पनीर। अगर मैं पहले पनीर डाल देती तो ये बहुत ही सॉफ्ट होता है ये पनीर तो ये फूटने के चांस रहते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा स्पून क्रीम। हाँ अब हम इसको दो मिनट के लिए कवर कर देंगे। मैं चेक कर लूँगी। ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छे से कलर आया है, बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है, बहुत ही अच्छे से पक गया है पनीर। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी कसूरी मेथी, ऐसे लेना है। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और हमारी ये करी बनकर तैयार हो गई है। अब मैं फ्लेम को ऑफ कर दूँगी और इसको सर्व कर लूँगी। अब मैं इसमें ऊपर से डालूँगी कोरिएंडर लीव्स, एक हरी मिर्च।
हाँ अब मैंने करी को सर्व कर दिया है। देखिए दोस्तों, इतना अच्छा से कलर आया है, बहुत ही स्वादिष्ट बनी है मटर पनीर। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। और कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी। आप इसको जीरा राइस के साथ ले सकते हो, बटर नान के साथ ले सकते हो। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट बनी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तब तक मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।